Hello friends, welcome to crazy GkTrick. दोस्तों, आज के देखिए इस वीडियो में हम 19वें एशियाई गेमों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। आने वाली जितनी भी एग्जाम्स है आपको इस टॉपिक से ज़रूर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अच्छे से डिटेल में देखिए हम इस टॉपिक को स्टडी करेंगे एंड सभी एमसीक्यू क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको इस वीडियो का PDF डाउनलोड करना है तो आप हमारी crazy GkTrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहले हम बेसिक इन्फॉर्मेशन कवर कर लेते हैं, then हम एक एक स्पोर्ट्स को अच्छे से डिस्कस करेंगे जिसमें भारत ने देखिए काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है, और सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए एक एक करके हम स्टार्ट करते हैं। एशियाई खेल की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो एशियाई खेलों को एशियाड के नाम से जाना जाता है। एशियन गेम जो है ये प्रत्येक चार वर्ष बाद आयोजित होने वाली एक बहु खेल प्रतियोगिता है जिसमें केवल एशिया के विभिन्न देशों के खिलाड़ी जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं। एशियाई खेलों की शुरुआत कब हुई थी? तो 1951 में देखिए इसकी शुरुआत हुई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में देखिए ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहले asian games के आयोजन की बात करते हैं जो कि 1951 में दिल्ली में हुए थे, जिसमें 11 देशों ने देखिए पार्टिसिपेट किया था। भारत ने 1982 में देखिए दूसरी बार फिर से asian games की मेज़बानी की थी। तो भारत ने अभी तक दो बार देखिए asian games की मेज़बानी करी है, 1951 में और 1982 में। देखिए asian games के 18वें संस्करण की बात करें तो उसे देखिए 2018 में कहाँ पर आयोजित किया गया था? इंडोनेशिया में। और हाल ही में देखिए अभी एशियाई खेलों के 19वें संस्करण का आयोजन किया गया 2023 में चीन के हांगझोउ में। देखिए फ्रेंड्स, 19वें संस्करण का आयोजन जो है वो 2022 में किया जाना था, परंतु कोरोना के चलते इसका आयोजन जो है वर्ष 2023 में किया गया, इसीलिए इसे एशियाई खेल 2022 के नाम से जाना जा रहा है। 19वें एशियाई खेलों की बात करते हैं तो इसका आयोजन जो है चाइना के हांगझोउ सिटी में 23 सितंबर से 8 अक्टूबर के बीच में किया गया। ये तीसरी बार था जब चाइना ने एशियाई खेलों का देखिए आयोजन किया। इससे पहले 1990 और 2010 में देखिए चाइना जो है एशियन गेम को होस्ट कर चुका है। चलिए अब 19वें एशियाई खेल की बात करें तो देखिए इन खेलों का इस बार शुभंकर जो था वो क्या था? इसके तीन शुभंकर थे, कोंग कोंग, लियोन लियोन और चेन चेन, जिन्हें सामूहिक रूप से जियोंगन की यादें जो है मेमोरीज ऑफ जियोंगन के रूप में जाना जाता है। ध्यान रखिएगा तीनों शुभंकर का नाम। 2022 एशियन गेम का मोटो क्या था? हार्ट टू हार्ट फ्यूचर, ये भी इंपॉर्टेंट है। 2022 एशियन गेम का ऑफिशियल थीम सॉन्ग जो था वो क्या था? विथ you and me. इन एशियाई खेलों का आयोजन जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के द्वारा किया जाता है, जिसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कुवैत सिटी में स्थित है।
एशिया ओलंपिक परिषद के 45 देशों के 12,000 से अधिक देखिए खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया और भारत ने देखिए एशियाई गेम में अभी तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन जो है वो किया है। इससे पहले भारत ने 2018 में देखिए जो कि इंडोनेशिया में आयोजित किए गए थे Asian Games, उसमें अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिया था। तब भारत ने देखिए सत्तर पदक जो है वो अपने नाम किए थे। इस बार भारत ने जो है वो सौ का आंकड़ा जो है वो क्रॉस कर लिया है। चलिए अब बात करते हैं कि भारत ने कुल कितने पदक जो है वो अपने नाम किए हैं और पदक तालिका में भारत का स्थान कौन सा रहा है। देखिए भारत की बात करें तो भारत ने 19वें एशियाई खेलों में 28 गोल्ड मेडल, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल मिलाकर 107 मेडल जो है वो अपने नाम करें और भारत का ये किसी भी एशियाई खेल में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है। 2018 Asian Games में भारत का देखिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था जब भारत ने 70 मेडल जो है वो जीते थे। इस बार देखिए 19वें एशियाई खेलों में भारत ने कुल मिलाकर 107 मेडल जो है वो अपने नाम किए हैं और भारत जो है वो पदक तालिका में देखिए कौन से स्थान पर आए, चौथे स्थान पर आए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। अगर देखिए हम पदक तालिका में बात करें तो पहले स्थान पर आए पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, जिसने 300 से ज़्यादा देखिए मेडल जो है वो जीते हैं। सेकेंड नंबर पर आए जापान, तीसरे नंबर पर आए रिपब्लिक ऑफ कोरिया। तो ये सीक्वेंस ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वन टू थ्री का। और भारत जो है वो चौथे नंबर पर आए। भारत ने कुल मिलाकर 107 पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल। भारत ने पहली बार 100 का आंकड़ा जो है वो पार किया है। लक्ष्य जो लिया गया था वो देखिए इस बार Asian Games में 100 प्लस मेडल का लिया गया था और भारत ने उसको अचीव किया है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप कभी कंफ्यूज हो जाओ और एक ये एग्जैक्ट आंकड़ा अगर आपके दिमाग से निकल जाए कि भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं, 105, 106, 107 क्या था वो, कभी अगर आप कंफ्यूज हो जाओ तो एक ट्रिक है, उसकी हेल्प से देखिए आप याद रख सकते हैं। देखिए 19वें एशियाई खेलों का आयोजन कब हुआ? 2023 में हुआ, तो आपको लिख लेना है 2023। अब ये जितने भी अंक हैं इन सबको जोड़ दो, two plus zero plus two plus three क्या बन गया? सेवन बन गया। अब आपको ये तो पता है कि भारत ने हंड्रेड प्लस मेडल जीते हैं। अब देखिए हंड्रेड में आप अगर ये सेवन जोड़ दोगे तो क्या बन गया? वन ज़ीरो सेवन और भारत ने इतने ही पदक जो है वो उन्नीसवें एशियाई खेल में जीते हैं, एक सौ सात। तो कभी अगर आप कंफ्यूज हो जाओ तो इस तरीके से देखिए आप आंसर निकाल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, वैसे तो देखिए भूलने वाला आंकड़ा नहीं है ये, इतना हिस्टोरिकल देखिए डेटा है तो इसको आपको दिमाग में छाप लेना है। अब देखिए आगे अगर हम बात करें कि उन्नीसवें एशियाई खेलों में उद्घाटन समारोह और समापन समारोह में भारत के फ्लैग बेयरर जो है वो कौन रहे, तो देखिए फ्रेंड्स उद्घाटन समारोह में पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हरमनप्रीत सिंह और मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन जो है वो भारत के ध्वजवाहक रहे थे।
वहीं समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन रहे? P R Sreejesh. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अब एक एक स्पोर्ट्स को देखिए हम अच्छे से डिटेल में स्टडी करते हैं। क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आपसे यहीं से पूछे जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं शूटिंग की। तो शूटिंग में देखिए फ्रेंड्स, भारत ने कुल मिलाकर बाईस पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, सात गोल्ड, नौ सिल्वर और छः ब्रॉन्ज मेडल। इन सात गोल्ड में से देखिए दो जो आए हैं गोल्ड वो इंडिविजुअल मतलब व्यक्तिगत स्पर्धा में आए और पांच गोल्ड जो आए वो टीम इवेंट में आए। इंडिविजुअल मतलब व्यक्तिगत स्पर्धा में बात करें तो सिफ्त कौर समरा ने 50 मीटर थ्री पोजिशनल राइफल में देखिए गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है और पलक गुलिया ने 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया। वहीं टीम इवेंट की बात करते हैं तो चार देखिए मेंस टीम ने और एक वुमेन टीम ने देखिए गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। चार मेंस टीम देखिए कौन कौन सी है, ten metre air pistol team ने, ten metre air rifle team ने, fifty metre rifle three position team ने और ट्रैप टीम ने। इन चार मेंस टीम ने देखिए गोल्ड मेडल अपने नाम किया। वहीं पर वुमेन्स की देखिए 25 मीटर पिस्टल टीम ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो इस तरीके से देखिए शूटिंग में सात गोल्ड मेडल जो है वो भारत ने अपने नाम करे हैं, कुल मिलाकर बाईस पदक। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। भारत ने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल अगर किसी खेल में जीते हैं तो वो जीते हैं शूटिंग में। ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए पिछले Asian Games में भारत ने दो गोल्ड, चार सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल मिलाकर नौ पदक जीते थे। तो भारत ने देखिए इस बार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है शूटिंग में। एक इंपॉर्टेंट नोट भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सौरभ चौधरी जो है ये भारत के सबसे यंगेस्ट शूटर हैं जिन्होंने Asian Games में गोल्ड जीत रखा है सोलह वर्ष की आयु में। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको पता होना चाहिए। देखिए शूटिंग में दो खिलाड़ी देखिए इस बार बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हुए। कौन कौन है वो? ईशा सिंह तोमर और ऐश्वर्य प्रताप सिंह। क्यों हाईलाइट हुए? देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों खिलाड़ियों ने चार चार देखिए एशियन गेम मेडल जो है वो अपने नाम करे हैं। ईशा सिंह तोमर ने एक गोल्ड और तीन सिल्वर मेडल जो है वो अपने नाम किए। वहीं पर ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने दो गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। अलग अलग टीम इवेंट्स में देखिए इन्होंने ये पदक जो है वो अपने नाम किए हैं। इन दोनों का नाम देखिए ज़रूर ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा मेडल Asian Games में इन दोनों ने ही अपने नाम किए हैं, चार चार देखिए मेडल। आगे देखिए अगले खेल की बात करते हैं हम, जो कि है सबसे इंपॉर्टेंट एथलेटिक्स। भारत ने देखिए उन्नीसवें एशियाई खेल में अगर किसी खेल में सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं तो वो कौन सा देखिए खेल है, एथलेटिक्स है। एथलेटिक्स में भारत ने छः गोल्ड, चौदह सिल्वर और नौ ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल मिलाकर उनतीस पदक जो है वो अपने नाम किए। देखिए छः गोल्ड मेडल की बात करते हैं तो अविनाश मुकुंद सांबले ने तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेस में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। साथ ही में पाँच हज़ार मीटर रेस में भी देखिए इन्होंने सिल्वर मेडल जो है वो अपने नाम किया है।
इसके बाद देखिए तेजिंदर पाल सिंह तुर ने शॉटपुट में गोल्ड मेडल जीता। नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में, महिलाओं के देखिए जेवलिन थ्रो में अनु रानी ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया और ऐसा करने वाली देखिए वो भारत की पहली महिला भी बनी है। आज तक देखिए महिलाओं के जेवलिन थ्रो इवेंट में भारत को देखिए Asian Games में गोल्ड मेडल नहीं मिला था। तो अनु रानी जो है वो देखिए ऐसी पहली महिला हैं जिन्होंने Asian Games में जेवलिन थ्रो इवेंट में गोल्ड मेडल दिलाया है। इसके बाद देखिए पारुल चौधरी ने 5000 मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता। इन्होंने साथ ही में 3000 मीटर स्टीपल चेस में भी देखिए सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। इसके बाद देखिए लास्ट में टीम इंडिया ने four into four hundred metre relay में गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है। तो इस तरीके से एथलेटिक्स में भारत को छः गोल्ड मेडल जो है वो मिले। कुल मिलाकर उनतीस पदक जो है भारत ने एथलेटिक्स में जीते हैं। सबसे ज़्यादा किसी खेल में अगर भारत ने मेडल जीते हैं तो वो है एथलेटिक्स। और भारत की तरफ से देखिए सबसे ज़्यादा खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट भी एथलेटिक्स में ही किया था। 68 खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया था एथलेटिक्स के अंदर। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले देखिए आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अगर आप Crazy GkTrick के देखिए फाउंडेशन कोर्सेज लेना चाहते हैं, जीएस, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग सभी के देखिए फाउंडेशन कोर्सेज अवेलेबल है। इसके लिए आपको रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, वहाँ पर देखिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही में फ्रेंड्स आप हमारी वेबसाइट www.crazygktrick.com भी विजिट कर सकते हैं। वहाँ से भी देखिए आप अलग-अलग सब्जेक्ट्स के देखिए फाउंडेशन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से देखिए सिस्टमेटिक तरीके से उन फाउंडेशन कोर्स में पढ़ाया गया है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में देखिए आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो एक बार देखिए रूट एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करिएगा या फिर हमारी वेबसाइट www.crazygktrick.com पर ज़रूर विजिट करिएगा। चलिए आगे अब देखिए अगले खेल की बात करते हैं। अगला स्पोर्ट आता है हमारा आर्चरी, तीरंदाजी। इसमें भी देखिए भारत ने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया है। भारत ने आर्चरी में तीरंदाजी में पाँच गोल्ड, दो सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल मिलाकर नौ पदक जो है वो अपने नाम किए हैं। अगर देखिए हम ये पांच गोल्ड मेडल डिस्कस करें तो ओजस प्रवीण देवताले ने मेंस कंपाउंड इंडिविजुअल में गोल्ड मेडल जीता। ज्योति सुरेखा वेनम ने वुमेन्स कंपाउंड इंडिविजुअल में गोल्ड मेडल जीता। वहीं पर ही देखिए इन दोनों ने मिक्स्ड टीम कंपाउंड में गोल्ड मेडल जीता। इसी के साथ साथ वुमेन्स टीम कंपाउंड ने देखिए गोल्ड मेडल अपने नाम किया और मेंस टीम कंपाउंड ने भी देखिए भारत को गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। तो इस तरीके से भारत को देखिए आर्चरी में तीरंदाजी में पाँच गोल्ड मेडल मिले, कुल मिलाकर नौ पदक। देखिए फ्रेंड्स आगे अब काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस कर रहे हैं। ओजस प्रवीण देवताले और ज्योति सुरेखा वेनम ये देखिए ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने उन्नीसवें एशियाई खेल में तीन तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। ओजस प्रवीण देवताले ने मेंस कंपाउंड इंडिविजुअल में, मिक्स्ड टीम कंपाउंड में और मेंस टीम कंपाउंड में देखिए गोल्ड मेडल जो है वो जीता है। वहीं ज्योति सुरेखा वेनम ने women's compound individual, mixed team compound event में और वुमेन्स टीम कंपाउंड इवेंट में गोल्ड मेडल जो है वो जीता है।
तो फ्रेंड्स, ये देखिए दोनों प्लेयर जिन्होंने तीन तीन गोल्ड मेडल जीता, इनका नाम देखिए आपके दिमाग में छप जाना चाहिए। किस खेल से संबंधित हैं दोनों? आर्चरी से संबंधित हैं, तीरंदाजी से संबंधित हैं। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखिए आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे देखिए अगले खेल को डिस्कस करते हैं जो कि है स्क्वैश। स्क्वैश में देखिए फ्रेंड्स, भारत ने कुल मिलाकर पांच पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, दो गोल्ड, एक सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल। ये दो गोल्ड मेडल देखिए भारत को मिले हैं मेंस टीम और मिक्स्ड डबल में। मेंस टीम में देखिए सौरव घोषाल, महेश मनगांवकर, हरिंदर पाल संधू और अभय सिंह ने देखिए गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है। वहीं मिक्स्ड डबल में देखिए हरिंदर पाल संधू और दीपिका पल्लिकल ने ये गोल्ड मेडल जो है भारत को दिलाया है। यहाँ पर देखिए ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सौरव घोषाल ने मेंस इंडिविजुअल में सिल्वर पदक जो है वो अपने नाम किया है। तो अगर देखिए इंपॉर्टेंट स्क्वैश प्लेयर की बात करें तो सौरव घोषाल का नाम आपको पता होना चाहिए, हरिंदर पाल संधू का नाम आपको पता होना चाहिए और दीपिका पल्लिकल का। इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि चर्चित खिलाड़ी हरिंदर पाल संधू जो है किस खेल से संबंधित हैं, तो स्क्वैश से संबंधित हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो भारत ने स्क्वैश में पांच पदक जो है वो अपने नाम किए। अगला देखिए हमारा स्पोर्ट आता है बैडमिंटन। बैडमिंटन में देखिए भारत ने तीन पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, एक गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल। ये गोल्ड जो मिला है भारत को वो मेंस डबल में मिला है। सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की देखिए जोड़ी ने मेंस डबल में भारत को बैडमिंटन में गोल्ड मेडल दिलाया है और ऐसा करने वाली देखिए वो पहली भारतीय जोड़ी बनी है। आज तक भारत को देखिए बैडमिंटन में एशियाई गेम्स में गोल्ड मेडल जो है वो नहीं मिला था, तो ऐसा करने वाली देखिए पहली जोड़ी बनी है। इन दोनों का नाम दिमाग में बिल्कुल छप जाना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एशियन गेम्स से पहले देखिए इन्होंने इंडोनेशिया ओपन 2023 में भी गोल्ड मेडल जीता था। साथ ही में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2023 में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। कॉमनवेल्थ गेम में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और हाल ही में अभी Asian Games में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो बैडमिंटन से देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जोड़ी सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने भारत को देखिए गोल्ड मेडल दिलाया। इसके अलावा देखिए पीवी सिंधु और भी कई देखिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, वो बैडमिंटन में देखिए इस बार इतना ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन जो है वो नहीं कर पाए। चलिए नेक्स्ट स्पोर्ट की तरफ चलते हैं जो कि है हमारा टेनिस। टेनिस की बात करते हैं तो भारत ने देखिए कुल दो पदक जीते, एक गोल्ड और एक सिल्वर। जो गोल्ड मेडल भारत को मिला है वो मिला है मिक्स डबल से। रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की मिक्स डबल्स टीम ने भारत को टेनिस में देखिए गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। रोहन बोपन्ना जो है देखिए बहुत ज़्यादा चर्चित प्लेयर हैं। हाल ही में देखिए वो यूएस ओपन के मेंस डबल के देखिए फाइनल तक पहुंचे थे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की मिक्स डबल टीम ने टेनिस में भारत को गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। नेक्स्ट आता है देखिए हमारा स्पोर्ट इक्वेस्ट्रियन, मतलब घुड़सवार। देखिए दोस्तों, भारत को घुड़सवारी में इकतालीस साल बाद जाकर स्वर्ण पदक जो है वो हाथ लगाए।
इस बार देखिए इक्वेस्ट्रियन की बात करते हैं तो भारत को देखिए इस इवेंट में दो मेडल जो है वो हाथ लगे हैं, एक गोल्ड और एक ब्रॉन्ज मेडल। भारत की देखिए टीम ड्रेसेस ने गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया और भारत का घुड़सवारी में ये इकतालीस साल बाद देखिए स्वर्ण पदक हैं। इससे पहले 1982 के देखिए दिल्ली एशियाड में भारत ने घुड़सवारी में तीन स्वर्ण पदक जो है वो जीते थे। उसके बाद से देखिए अभी तक भारत ने कभी भी गोल्ड मेडल जो है वो नहीं जीता था। उन्नीसवें एशियाई खेल में जाकर भारत ने देखिए गोल्ड मेडल जो है वो जीता है। ध्यान रखिएगा, टीम ड्रेसेज में भारत को गोल्ड मेडल जो है वो हाथ लगाएं। नेक्स्ट स्पोर्ट आता है देखिए हमारा क्रिकेट। एज यूजुअल देखिए सभी को पता ही था कि भारत जो है वो क्रिकेट में अपना अच्छा प्रदर्शन करने वाला है। भारत की दोनों टीमें, वुमेंस टीम और मेंस टीम दोनों ने देखिए गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया। कुल मिलाकर देखिए दो पदक, दोनों गोल्ड भारत ने क्रिकेट में अपने नाम किए। नेक्स्ट स्पोर्ट आता है देखिए फ्रेंड्स हमारा कबड्डी। कबड्डी में भी देखिए भारत ने अपना बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया। वुमेंस टीम और मेंस टीम दोनों ने देखिए गोल्ड मेडल जो है वो भारत को दिलाया है। मेंस टीम ने देखिए फाइनल में ईरान को हराकर गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है। कुल मिलाकर भारत ने देखिए कबड्डी में दो पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, दोनों गोल्ड मेडल। इसके बाद हम बात करते हैं फील्ड हॉकी की। भारत ने फील्ड हॉकी में देखिए दो पदक जो है वो अपने नाम किए, एक गोल्ड और एक ब्रॉन्ज मेडल। भारत की जो मेंस टीम है उन्होंने देखिए भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। वहीं पर ही देखिए वुमेंस टीम की बात करें तो हॉकी में भारत को ब्रॉन्ज मेडल जो है वो हाथ लगाएं। तो कुल मिलाकर देखिए फील्ड हॉकी में भारत को दो पदक जो है वो हाथ लगे हैं। इसके बाद देखिए अगला स्पोर्ट आता है हमारा रेसलिंग। देखिए इस बार रेसलिंग में भारत का जो प्रदर्शन रहा है वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग रहा है। पिछली बार भारत को दो गोल्ड मेडल जो है वो रेसलिंग में हाथ लगे थे। हालांकि देखिए मेडल की संख्या इस बार ज़रूर बढ़ी है। भारत ने देखिए उन्नीसवें एशियाई खेलों में मतलब इस बार कुल मिलाकर छः पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, पाँच ब्रॉन्ज मेडल और एक सिल्वर मेडल। गोल्ड मेडल जो है इस बार भारत को हाथ नहीं लगाए हैं। पिछले एशियाई खेलों में भारत को दो गोल्ड मेडल जो है वो रेसलिंग में मिले थे और एक ब्रॉन्ज मेडल। कुल मिलाकर तीन पदक जो है वो रेसलिंग में भारत को मिले थे। इस बार भारत को छः पदक जो है वो हाथ लगे हैं। दीपक पुनिया ने छियासी किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जो है वो अपने नाम किया है। तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि भारत ने रेसलिंग में छः मेडल जो है वो जीते हैं। कुल मिलाकर अठारह खिलाड़ियों ने देखिए रेसलिंग में पार्टिसिपेट किया था भारत की ओर से। सबसे इंपॉर्टेंट अगर नाम अगर निकल कर आता है तो आता है दीपक पुनिया का, जिन्होंने छियासी किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है। आगे देखिए इसके अलावा भी भारत ने देखिए अलग अलग स्पोर्ट्स में देखिए काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। एक बार जल्दी से हम इस पर नज़र डाल लेते हैं। रोइंग में देखिए भारत ने कुल पाँच पदक जीते हैं, दो सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज। चेस में भारत ने दो सिल्वर मेडल जीते। बॉक्सिंग में देखिए भारत को एक सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल हाथ लगे, कुल मिलाकर पाँच पदक। सेलिंग में भारत को तीन पदक मिले। ब्रिज में देखिए एकमात्र सिल्वर मेडल मिला। गोल्फ में भारत को एक सिल्वर मेडल मिला। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि ये सिल्वर मेडल जो है गोल्फ के अंदर ये दिलाया है अदिति अशोक ने वुमेन्स इंडिविजुअल इवेंट में।
और अदिति अशोक जो है देखिए भारत की पहली महिला गोल्फर बनी है जिन्होंने Asian Games में कोई पदक दिलाया है गोल्फ के अंदर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, अदिति अशोक नाम ध्यान रखिएगा, गोल्फ से संबंधित है। वुशु में भारत को देखिए एक सिल्वर मेडल मिला। रोलर स्पोर्ट्स में भारत को दो ब्रॉन्ज मेडल मिले। कैनोइंग में भारत को एकमात्र ब्रॉन्ज मेडल, स्पेक्टेक्रो में भारत को एक ब्रॉन्ज और टेबल टेनिस में भारत को एक ब्रॉन्ज मेडल हाथ लगाए। तो इस तरीके से देखिए सभी स्पोर्ट्स को अगर हम मिला लेते हैं तो कुल मिलाकर भारत ने 28 गोल्ड, 38 सिल्वर, 41 ब्रॉन्ज के साथ 107 पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, 107। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए जिन स्पोर्ट्स में हमको डिटेल में अच्छे से स्टडी करना था हमने देखिए एक एक को अच्छे से कवर किया है। क्वेश्चन आपका देखिए इन्हीं में से पूछा जाएगा। आगे देखिए लास्ट एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, ये अभी हमने डिस्कस किए 19वें एशियाई खेल। इसके बाद जो 20वें एशियाई खेलों का आयोजन किया जाना है 2026 में, वो कहाँ पर किया जाएगा? जापान में किया जाएगा, आइची और नागोया में। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है कि 20वें एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? जापान में किया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमने 19वें एशियाई खेल से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए हैं। यहाँ पर हमारा थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब बारी है एमसीक्यू सेक्शन की, जहाँ पर देखिए मैंने आपके लिए सिलेक्टेड क्वेश्चंस निकाले हैं और ये इतने इंपॉर्टेंट है कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन देखिए इन्हीं में से पूछ लेंगे। तो चलिए एमसीक्यू की तरफ चलते हैं और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो लगाते हैं। देखिए पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, 2022 एशियाई खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जो है वो अपने नाम किए हैं? तो भारत ने देखिए कुल मिलाकर 107 पदक जो है वो जीते हैं, जिसमें से 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। 107 ए आंसर यहाँ पर सही होगा। एशियाई खेल 2022 की पदक तालिका में भारत का स्थान क्या रहा है? तो भारत का स्थान क्या रहा है? भारत चौथे नंबर पर रहा है, डी आंसर। एशियाई खेल पहली बार किस वर्ष आयोजित किए गए थे? तो पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, तब भारत ने देखिए इसे होस्ट किया था। ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है जो एशियाई खेलों का आयोजन करता है? कहाँ पर स्थित है? देखिए कुवैत सिटी में। जितना भी डेटा मैंने आपको पढ़ाया है, अगर आप उतना अच्छे से ध्यान से स्टडी कर लेते हो तो क्वेश्चन आपका देखिए इससे बाहर नहीं जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 2022 एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो 19वें एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर किया गया? चाइना के हांगझोउ में। बी आंसर। एशियाई खेलों में भारत का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किस वर्ष रहा है? तो 2022 एशियाई खेल मतलब 19वें एशियाई खेल में भारत का अभी तक का देखिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है, जब भारत ने 107 मेडल जो है वो अपने नाम किए हैं।
बी आंसर सही होगा। 19वें एशियाई खेल का मोटो क्या था? तो इस बार का देखिए मोटो क्या था? Heart to heart future. D answer. Next question आता है, 19वें एशियाई खेलों के तीन शुभंकर इनमें से कौन सा हैं? कोंग कोंग, लियोन लियोन और चेन चेन। यहाँ पर देखिए ए आंसर बिल्कुल सही होगा। 19वें एशियाई खेलों में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में जीते हैं? देखिए फ्रेंड्स, भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जो है वो एथलेटिक्स में जीते हैं, 29 मेडल्स। अगर आपसे ऐसा पूछे एग्जाम में क्वेश्चन कि गोल्ड मेडल भारत ने किस खेल में सबसे ज़्यादा जीते हैं, तो वो शूटिंग में जीते हैं, सात गोल्ड मेडल। एथलेटिक्स में छः गोल्ड मेडल भारत ने जीते हैं। पर अगर सबसे ज़्यादा पदक पूछे तो एथलेटिक्स में जीते हैं 29। ठीक है, बी आंसर यहाँ पर सही होगा। एशियाई खेल 2022 की पदक तालिका में टॉप तीन देशों का क्रम है। पहले स्थान पर देखिए कौन रहा है, चीन रहा है, दूसरे स्थान पर जापान और तीसरे स्थान पर रहा है रिपब्लिक ऑफ कोरिया। 19वें एशियाई खेलों में अदिति अशोक ने कौन सा पदक जीता जो एशियाई खेलों के गोल्फ में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी है? तो अदिति अशोक ने देखिए वुमेन्स इंडिविजुअल इवेंट में भारत को सिल्वर मेडल जो है वो दिलाया है। बी आंसर सही होगा। इंपॉर्टेंट है, अदिति अशोक ध्यान रखिएगा, गोल्फ से संबंधित हैं। एशियाई खेल 2022 में तीरंदाजी के कंपाउंड मिक्स टीम इवेंट में भारत ने कौन सा मेडल जीता है? तो तीरंदाजी के देखिए कंपाउंड मिक्स टीम इवेंट में भारत ने गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है। और तीरंदाजी के देखिए कंपाउंड मिक्स टीम इवेंट में भारत के देखिए कौन कौन से खिलाड़ी थे? ओजस प्रवीण देवताले और ज्योति सुरेखा वेन्नम। इन दोनों का नाम ध्यान रखिएगा। इन दोनों ने Asian Games में देखिए तीन तीन गोल्ड मेडल जो है वो भी अपने नाम किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अविनाश मुकुंद सामले ने किस खेल में गोल्ड मेडल जीता है? किस खेल में जीता है? देखिए मेंस 3000 मीटर स्टीपल चेस में। डी आंसर सही होगा। साथ ही में इन्होंने पुरुषों की 5000 मीटर रेस में भी सिल्वर मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तेजिंदर पाल सिंह तूर किस खेल से संबंधित हैं जिन्होंने एशियाई खेल 2022 में स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किया है? तो तेजिंदर पाल सिंह तूर जो है ये शॉटपुट से संबंधित हैं, गोला फेंक। 2018 में भी देखिए इन्होंने गोल्ड मेडल जो है वो जीता था शॉटपुट में और 2022 में भी देखिए अपना टाइटल डिफेंड किया है और गोल्ड मेडल जीता है शॉटपुट में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एशियाई खेल 2022 में महिलाओं की भाला फेंक प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल दिलाने वाली खिलाड़ी हैं कौन है? अनु रानी। अनु रानी देखिए ऐसा करने वाली भारत की देखिए पहली महिला भी बनी है।
महिलाओं की भाला फेंक प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जो है इन्होंने दिलाया है। बी आंसर सही होगा। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने 19वें एशियाई खेलों में कौन सा पदक जीता है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, 19वें एशियाई खेलों में भारतीय महिला क्रिकेट टीम और पुरुषों की देखिए क्रिकेट टीम ने भारत को गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। दोनों टीम ने देखिए गोल्ड मेडल जीता है। यहाँ पर बी आंसर बिल्कुल सही होगा। और सेम टू सेम देखिए कबड्डी में भी हुआ है। वुमेन्स टीम और मेंस टीम दोनों ने गोल्ड मेडल जो है वो जीता है। भारत ने 19वें एशियाई खेलों में शूटिंग में कितने स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किए हैं? तो शूटिंग में भारत ने सात स्वर्ण पदक जो है वो जीते हैं। सी आंसर, एथलेटिक्स में जीते हैं छः और आर्चरी मतलब तीरंदाजी में जीते हैं पाँच। ये तीनों चीज़ें आपके दिमाग में सेट हो जाना चाहिए। इकतालीस साल बाद एशियाई खेल में भारत के ड्रेसेस टीम ने घुड़सवारी में कौन सा पदक जीता है? तो ड्रेसेस टीम ने देखिए घुड़सवारी में भारत को स्वर्ण पदक जो है वो दिलाया है। C answer. 50 metre rifle three position महिला इवेंट में भारत को स्वर्ण पदक किसने दिलाया है? तो किसने दिलाया है? देखिए भारत को सिफ्त कौर समरा ने। इंपॉर्टेंट है, सिफ्त कौर समरा ने महिलाओं की देखिए 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। साथ ही फ्रेंड्स पलक गुलिया ने 10 मीटर एयर पिस्टल में भी देखिए भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है। तो ये दोनों खिलाड़ी हैं जिन्होंने देखिए इंडिविजुअल में भारत को शूटिंग में गोल्ड मेडल दिलाया है। बाकी पाँच गोल्ड मेडल जो आए हैं वो टीम इवेंट में आए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पलक गुलिया ने 19वें एशियाई खेलों में किस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है? अभी मैंने आपको बताया 10 मीटर एयर पिस्टल में। बी आंसर। भारतीय स्क्वैश पुरुष टीम ने 2022 एशियाई खेल में कौन सा पदक जीता है? तो देखिए स्क्वैश में भारत को जो है वो दो गोल्ड मेडल हाथ लगे हैं। भारतीय स्क्वैश पुरुष टीम ने जीता और मिक्स्ड टीम ने जीता है। तो यहाँ पर देखिए gold medal A answer. Rohan Bopanna इनमें से किस खेल से संबंधित है जिन्होंने 2022 एशियाई खेल में गोल्ड मेडल जीता है? तो रोहन बोपन्ना देखिए टेनिस से संबंधित हैं। टेनिस के देखिए मिक्स डबल इवेंट में रोहन बोपन्ना और ऋतुजा की देखिए जोड़ी ने भारत को गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। तो टेनिस से संबंधित हैं। Asian Games 2022 में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? तो कौन थे फ्रेंड्स? हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। सी आंसर सही होगा। एशियन गेम 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पारुल चौधरी किस खेल से संबंधित हैं? बहुत ज़्यादा देखिए सुर्खियों में रही पारुल चौधरी किस खेल से संबंधित हैं? एथलेटिक्स से संबंधित हैं। पारुल चौधरी ने महिलाओं की देखिए 5000 मीटर रेस में गोल्ड मेडल जो है वो दिलाया है। साथ ही में इन्होंने महिलाओं की 3000 मीटर स्टीपल चेस देखिए रेस में भी सिल्वर मेडल जो है वो जीता है। तो दो पदक जीते हैं इन्होंने एथलेटिक्स में। ध्यान रखिएगा पारुल चौधरी जो है वो एथलेटिक्स से संबंधित हैं। 2026 Asian Games का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा?
मतलब बीसवें एशियाई गेम्स का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया जाएगा? जापान में, नागोया, जापान। बी आंसर। उन्नीसवें एशियाई खेलों में भारत ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस खेल में जीते हैं? तो भारत ने देखिए सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जो है वो शूटिंग में जीते हैं। कुल मिलाकर शूटिंग में बाईस पदक जो है वो भारत ने जीते हैं, जिसमें से सात गोल्ड मेडल हैं। तो यहाँ पर शूटिंग बिल्कुल सही आंसर होगा। एथलेटिक्स में छः गोल्ड जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत ने तीरंदाजी में कुल कितने पदक जो है वो अपने नाम किए? तो तीरंदाजी में देखिए भारत ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया। भारत ने नौ पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, जिसमें से पाँच गोल्ड मेडल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ओजस प्रवीण देवताले किस खेल से संबंधित हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ओजस प्रवीण देवताले ने उन्नीसवें एशियाई खेलों में तीन गोल्ड मेडल जो है वो जीते हैं। किस इवेंट में? तीरंदाजी में। आर्चरी से संबंधित हैं। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। इसी के साथ साथ आर्चरी में ही ज्योति सुरेखा वेनम जो है उन्होंने भी तीन गोल्ड मेडल जो है वो जीते हैं। इन दोनों का नाम जरूर ध्यान रखिएगा, मैंने आपको देखिए डिटेल में बताया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ज्योति सुरेखा वेन्नम ने तीरंदाजी के किस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है? कंपाउंड मिक्स टीम इवेंट में बिल्कुल जीता है। महिलाओं की व्यक्तिगत कंपाउंड तीरंदाजी में भी जीता है इन्होंने। महिलाओं की कंपाउंड मिश्रित टीम में बिल्कुल जीता है। तो उपरोक्त सभी, यहाँ पर डी आंसर बिल्कुल सही होगा। ज्योति सुरेखा वेन्नम ने एशियाई खेलों में तीन गोल्ड मेडल जो है वो जीते हैं। दो ही ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने देखिए तीन तीन गोल्ड मेडल जीते हैं, ज्योति सुरेखा वेन्नम और ओजस प्रवीण ने। ठीक है, दोनों तीरंदाजी से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उन्नीसवें एशियाई खेलों में भारतीय वुमेन्स कबड्डी टीम ने कौन सा पदक जीता है? कौन सा पदक जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। भारतीय वुमेन्स टीम ले लो, चाहे देखिए मेंस टीम ले लो, दोनों ने कबड्डी में देखिए गोल्ड मेडल जीता है। एशियाई खेल 2022 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो फ्रेंड्स देखिए फील्ड हॉकी की अगर हम बात करें तो मेंस टीम ने देखिए गोल्ड मेडल जीता, वहीं पर ही देखिए वुमेन्स टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जो है वो अपने नाम किया है। तो यहाँ पर देखिए भारतीय पुरुष हॉकी टीम की बात हो रही है तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। जापान को देखिए इन्होंने फाइनल में हराया है। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारे एशियाई गेम से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो है वो कंप्लीट होते हैं। I hope आपने सारे क्वेश्चन जो है वो बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिए होंगे। तो जितना मैंने आपको थ्योरी सेक्शन बताया है, अगर आप उसकी अच्छे से स्टडी कर लेते हो, क्वेश्चन इससे बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। दोस्तों अगर आपको देखिए इस वीडियो का PDF डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के बस इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराएं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.